दोस्तों जनरली हम गाड़ियों के वीडियोस आपको दिखाते हैं, पर हम कभी ये नहीं दिखाते आपको कि उन गाड़ियों में जब गाड़ियाँ चलती हैं मेंटेनेंस के बाद में जो पार्ट्स चेंज होते हैं उन पार्ट्स को कहाँ से खरीदना चाहिए, कौन से पार्ट्स खरीदने चाहिए और कौन से पार्ट्स हमारी गाड़ी के लिए बेस्ट है। तो आज हम जा रहे हैं टाटा के कुछ बेस्ट ऑथराइज्ड Resellers के पास, जहाँ पे हम जानेंगे कि किस तरह से टाटा के Genuine Parts और मार्केट के वेंडर नॉन Genuine Parts को डिफ्रेंशिएट करना चाहिए, हमारी गाड़ी के लिए, हमारे ट्रक और बसेस के लिए कौन सा सही है और साथ में वो कौन सी सावधानियां हैं जो हमें रखना चाहिए। तो सबसे पहले हम जा रहे हैं दिल्ली के पहले टाटा शॉपी पे, मतलब एक एक्सक्लूसिव ऐसी पार्ट्स की दुकान जिस पे सिर्फ Tata Motors के ही पार्ट्स मिलते हैं। और इसकी कमाल की बात यह है कि इस पे आपको वो छोटे-छोटे चाइल्ड पार्ट्स भी मिलते हैं जो कि आपको जनरली ढूंढने के लिए पूरे मार्केट में जाना पड़ता है। तो चलिए चलते हैं हम टाटा के पहले शॉपी पे।
मेरा नाम अंकित चौधरी है और मेरी शॉप का नाम चौधरी ऑटो सेल्स है, जो कि एक तिमारपुर में है और मेरी एक्सक्लूसिव शॉप ही जो है वो जगतपुर में है, संगम विहार दिल्ली में। मेरा बिजनेस, मैं तो इस बिज़नेस में 12 साल से हूँ, लेकिन मेरा जो बिज़नेस है वो लास्ट 43 ईयर से है, 44 ईयर से, जो कि मेरे डैड देख रहे थे। और हम कमर्शियल व्हीकल्स के स्पेयर पार्ट्स में हैं, मोस्टली इनटू रिटेलिंग बिजनेस में ही है, रिटेल में करते हैं, एंड टू एंड कस्टमर को ही पार्ट्स देते हैं। और हम Tata Motors में ही डील करते हैं काफ़ी सालों से, और मैकेनिक्स और ट्रांसपोर्टर्स हमसे जुड़े हुए हैं बहुत सालों से। Tata Motors ने ये शॉपी का कॉन्सेप्ट आज से 3 साल पहले लाया था और दिल्ली में शॉपी सबसे पहले हमारी ही बनी है। और इसकी यूएसपी ये है कि customers जो हैं वो बहुत अवेयर हो जाते हैं और आजकल कस्टमर और ट्रांसपोर्टर बहुत अवेयर हैं कि हमें अपनी व्हीकल्स में सिर्फ खाली Genuine Parts ही डालने हैं। तो एक यूनिकनेस यहाँ पर यह है कि आपको छोटे से छोटा पार्ट्स भी, जो एक चाइल्ड पार्ट्स बोलते हैं जिसको हम इंग्लिश में, वो यहाँ पर सारे मिल जाते हैं। मतलब इवन एक छोटा सा एक स्प्रिंग भी अगर चाहिए तो वो भी आपको Tata Motors में TGP में मिलेगा। यहाँ पे लाइन आइटम्स काफ़ी सारी हैं जो कि कस्टमर अवेल करता है और उसको हम बेटर सर्विस में दे सकते हैं और कस्टमर सेटिस्फेक्शन हो जाती है उससे। सर Genuine Parts के फ़ायदे तो बहुत हैं। आप अपनी गाड़ी में, अपने व्हीकल में आपको Genuine Parts लगाओगे तभी वो आपको व्हीकल आपका ज़्यादा चलेगा, बेटर सर्विस देगा। आप जो पार्ट्स अगर लोकल डलवाएंगे या नॉन TGP parts डलवाएंगे, वो आपको जो उसकी longevity है, जो उसका लॉन्ग टर्म जो चलने वाला है, वो प्रोसेस कम चलेगा। आप लेबर भी दोबारा पे करेंगे। आप अगर अपनी लेबर को कैलकुलेशन करेंगे, लोकल पार्ट्स डाल के फिर लेबर देंगे और फिर वो टाइमली ओपन हो जाएगा, पार्ट्स ख़राब हो जाएगा, फिर आप लेबर देंगे। तो आप एक बार में अगर Genuine Parts ही लगाते हैं तो मेरे हिसाब से तो वो सबसे बेटर है। सर Tata Motors तो वैसे ही इतनी बड़ी कंपनी है, इन्होंने अपना जो एक बारकोड एमआरपी जो स्टिकर है उसी पे ही सब कुछ मेंशन है, वहीं से ही पहले ही पता चल जाता है कि वो जेन्युइन है या नहीं है।
सबसे पहले तो इनका बार कोड है, अगर वो एक मैकेनिक उस बार कोड को स्कैन करता है तो उसके बाद उसका पार्ट नंबर वो अपने उससे स्कैन से स्कैनर से और एमआरपी से मैच कर सकता है कि ये दोनों चीज़ें सेम है या नहीं है। फिर एक डिस्ट्रीब्यूटर का कोड है, अगर वो डिस्ट्रीब्यूटर का कोड हटा हुआ है तो डिस्ट्रीब्यूटर का कोड और वो हमारी सिटी का ही कोड हो, और एमआरपी है और उस पर आपका सब कुछ मैन्युफैक्चरिंग डेट है, और जो पार्ट्स होता है, जो जेन्युइन पार्ट्स होगा उसकी फिटमेंट में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी, वो एकदम एग्जैक्ट लग जाएगा उस जिस जगह लगना है, मिस्त्री को कोई एडजस्टमेंट करने की जरूरत पड़ेगी ही नहीं। एयर फिल्टर में सबसे इंपॉर्टेंट होता है इसकी पेपर क्वालिटी, वो कितने डस्ट को कैसे एब्जॉर्ब करता है। अगर आप लोकल एयर फिल्टर लगा देंगे तो उसकी लाइफ तो कम होएगी होएगी और आपके वो इंजन को भी नुकसान करेगा। डस्ट जाने से इंजन में इंजन में जाएगा और इंजन से फिर वो इंजन सीज होने के बहुत चांसेस हैं, जिससे गाड़ी ऑयल खाती है। तो बहुत सारे रीजंस है, इसलिए एयर फिल्टर जो TGP का है वो बेस्ट क्वालिटी का है और वही लगाना चाहिए हमेशा। जब भी मैं तो ये सजेशन करूंगा, आपकी गाड़ी अगर वारंटी में है, एएमसी में, तो आप कंपनी से करवा ही रहे हैं, लेकिन जब आपकी वारंटी गाड़ी से बाहर हो जाती है तब भी आप Tata Motors का ही पार्ट्स लगाएं। और इवन ड्यूराफिट निकाला इसलिए कि अगर आपको रीजनेबल भी लेना है तो आप ड्यूराफिट पार्ट्स लगाएं और Tata Motors का ही पार्ट्स लगाएं, क्योंकि वो बेस्ट है आपकी हर चीज़ में। आप इंजन पार्ट्स ले लीजिए, आप क्लच पार्ट्स ले लीजिए, दूसरी कंपनी का आप लगाओगे तो वो टाइम पीरियड उतना नहीं चलेगा जितना Tata Motors का चलेगा। तो मेरे हिसाब से तो आप Tata Motors ही लगाइए और ड्यूराफिट लगाइए, इसके अलावा तो मैं सजेस्ट कुछ नहीं करेंगा। सर एक कस्टमर था, मतलब वो पहले सामान किसी और से लेता था, और क्लच प्लेट का एग्जांपल देता हूँ, क्लच प्रेशर वो कोई और कंपनी की यूज़ करता था तो उसकी गाड़ी बहुत जल्दी ब्रेक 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 डाउन हो जाती थी। तो वो हमारे पास आया, जी मैंने तो ये सब कुछ पार्ट्स डलवाए हैं और मेरा ब्रेक डाउन हो रहा है, दूसरी अटरम शटरम कंपनी का उसने डलवाया था। तो हमने उसकी गाड़ी का व्हीकल नंबर लिया और जब हमने अपनी कैटलॉग में E D N E दुकान पे हमने कैटलॉग में डाला तो उसकी गाड़ी में जो क्लच प्लेट डलनी है बस और ट्रक की थोड़ा सा फर्क था, मतलब उसके पार्ट नंबर में ही फर्क था, तो वो अवेयर ही नहीं था कस्टमर। जो बस की क्लच प्लेट थी वो कुछ एम एम हल्की सी पतली थी और वो क्लच प्लेट दूसरी डाल रहे थे, तो वो इस वजह से उसको सर्विस भी नहीं मिल पा रही थी और वो बैरिंग भी कोई और कंपनी का ही डाल रहा था क्लच के साथ। तो हमने उसको रिकमेंड किया, उसका पूरा क्लच प्रेशर और क्लच बैरिंग हमने उसका पूरा सेट चेंज करवाया और अब उसकी गाड़ी में कोई भी दिक्कत नहीं है और वो बहुत हैप्पी कस्टमर हो गया, मतलब खुश है वो कस्टमर और वो हमसे जुड़ा भी, इनफैक्ट दूसरी दुकान से हमारे पास वो कस्टमर जुड़ा भी और अब वो हमसे बहुत सामान लेता है और सारा Tata Genuine Parts ही लेता है।
अब चौधरी जी ने तो बताया कि किस तरह से हमें सिर्फ Genuine Parts यूज़ करना चाहिए और उनके क्या सारे फ़ायदे हैं, बट इन बातों के बाद भी मेरे मन में कुछ और सवाल हैं जिनको पूछने के लिए हम जा रहे हैं एक बहुत ही कमाल की जगह, मतलब दिल्ली के सबसे ज़्यादा पार्ट सेल करने वाली एक ऐसी दुकान पर जिनके काउंटर पे आपको हमेशा भीड़ लगी हुई मिलती है। तो हम जा रहे हैं साहनी मोटर्स के पास में, और साहनी मोटर्स से आज हम पूछेंगे कि क्या वो खास बात है Tata के Genuine Parts में और किस तरह से Tata का Genuine Parts खास होता है बाकी सारे पार्ट्स के कंपैरिजन में, और आपको कौन सा पार्ट लगाना चाहिए और किस पार्ट में कितना फ़ायदा है। तो चलिए चलते हैं हम सीधे साहनी मोटर्स के पास।
My name is Ashwinder Singh Sahni और हमारी फर्म है साहनी मोटर स्टोर्स के नाम से, जो कि मंगोलपुरी इंडस्ट्रियल एरिया फेज टू में Delhi में लोकेटेड है।
और we are into this business from last two decades, like my father was into this और अब मैं भी हूँ साथ में, हम लोग साथ में ये बिजनेस में हैं और we are going on and on on on. Like we are into basically we are into LCV segment और हम लोग एलसीवी ज़्यादा फोकस करते हैं क्योंकि Delhi मार्केट इज बेसिकली अब एलसीवी मार्केट है rather than HCV market as per no entry के इश्यूज करके। तो हम लोग we are basically into LCVs और हम लोग फेमस भी Genuine Parts के लिए हैं। देखिए, हम लोगों के पास कस्टमर जो आता है बेसिकली वो आता है जेन्युइन के लिए। अगर हम लोग ही वो वेंडर में जाएंगे तो उसका कोई पॉइंट नहीं है। और एक लॉन्ग टर्म बिजनेस के लिए हम लोगों को Genuine Parts में डील करना आगे लगता है कि फ्यूचर उसका बेटर बेटर है भी, और एक reputation wise genuine wise Tata के साथ जुड़ना और एक Genuine Part में डील करना वो बेटर, मच बेटर ऑप्शन है रादर देन ये वेंडर वोंडर से। नहीं, इसमें तो सिंपल है, एक तो ड्यूरेबिलिटी है, सबसे बड़ी बात है आप टेंशन फ्री हो मेंटली और हर तरफ से कि आपकी ब्रेकडाउन रास्ते में होगा या आपकी गाड़ी खराब होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपने एक बार Genuine Parts डाल दिए, that means कि आप मेंटली पूरी तरह फ्री हो कि आपका कहीं रास्ते में कोई ब्रेकडाउन है तो वहां से कभी किसी मैकेनिक को या वर्कशॉप को फोन करके आप कहोगे कि हाँ जी मेरी गाड़ी खराब हो गई और ऐसा कुछ, वो चीजों से आप बिल्कुल मेंटली फ्री हो। इस तरह से कोई Genuine Parts में ऐसी कभी सोच आती भी नहीं, ना इधर फिटमेंट को लेके ना इधर उसकी ड्यूरेबिलिटी को लेके, हर तरह से वो फ्री है। मार्केट में देखो जेन्युइन के साथ रेप्लिका चलता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। रेप्लिका को पर Tata Motors ने बहुत ज्यादा कंट्रोल किया है। उन्होंने अपने पॉइंट सिस्टम मैकेनिक्स के स्कैनर्स, उसकी पैकिंग, उसका डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, अंदर जो पार्ट निकलेंगे उनके ऊपर उसका पूरा पार्ट नंबर्स, ये चीजों से धीरे धीरे कहीं ना कहीं वो रेप्लिका को पूरी तरह कंट्रोल में ले रहे हैं ताकि वो ज्यादा ना आए, क्योंकि अल्टीमेटली प्रोडक्ट का नाम खराब होता है। नाम तो वो Tata का रेप्लिका कर रहे हैं पर कहीं ना कहीं प्रोडक्ट तो Tata Motors का खराब हो रहा है। तो उनका ये बिल्कुल अब इस तरफ तो उनका बहुत ज्यादा फोकस है और अच्छी बात है, होना भी चाहिए, बहुत जरूरी था वो तो। अच्छा, Genuine Parts उसको ध्यान भी रखना चाहिए, ये छोटी छोटी चीजें हैं और टाइम टू टाइम Tata अपने ब्रोशर्स बनाती है, बोर्ड्स पे लिखती है, गुरु स्कीम्स निकालती है, अवेयरनेस स्कीम्स निकालती है। उसमें काफी हद तक लोगों को अवेयरनेस है कि क्या जेन्युइन है क्या डुप्लीकेट है। अब काफी हद तक लोग इस चीज से अवेयर हैं, इसमें ऐसा कुछ इतना नहीं है इशू। जेन्युइन नॉन जेन्युइन में सबसे बड़ा या एक अच्छे ब्रांड और Tata Motors में क्या फर्क है, Tata Motors की पेपर क्वालिटी जो है वो नॉन जेन्युइन से कई गुना बेटर है। जब वो एयर फिल्टर चलता है, रोटेट होता है, लोकल में क्या है वो एयर के जो पेपर्स है कई बार स्प्लिट हो जाते हैं, स्प्लिट होने से वो इंजन में आते हैं, इंजन को लॉस देते हैं, कहीं ना कहीं उसकी एवरेज में कहीं ना कहीं इंजन को एक मेजर लॉस है। जो चीजें ये Tata Motors की आइटम में या एयर फिल्टर में ऐसा कभी कुछ सोच भी नहीं सकते आप लोग। Quality differences there, obviously quality differences there. अगर Tata अपनी किसी चीज का प्राइस ले रही है तो उस मार्क की वो क्वालिटी भी उनको प्रोवाइड करती है। आप एक अकॉर्डिंगली लगाओ, एक जेन्युइन और नॉन जेन्युइन में आप लगाओगे तो जो गाड़ी का लाइफ टेन्योर है उसमें Genuine Parts वाले का जो खर्चा है वो नॉन जेन्युइन से काफी कम है, क्योंकि वो ड्यूरेबल है। आज आपने किसी गाड़ी का जेन्युइन इंजन पार्ट्स डाला या इंजन ऑयल जेन्युइन डाला, उसकी लाइफ और दूसरे ब्रांड्स की लाइफ में बहुत फर्क है। आप अल्टीमेटली हिसाब लाएंगे पूरे लाइफ स्पैन में Tata Motors के या जेन्युइन कोई भी आइटम आप डालते हैं तो उसकी प्राइस कॉस्ट अल्टीमेटली एक टाइम पे ज्यादा लगती है, पर लॉन्ग टर्म में आप देखेंगे तो बहुत आपकी कॉस्ट नीचे है, ऊपर नहीं है। उसको एक चीज का सबसे ज्यादा ध्यान रखना चाहिए, जिस कंपनी से वो काम कर रहा है पहले तो उसके साथ उसको लॉयल होना चाहिए। अगर वो Tata Motors से एसोसिएट है तो उसको Tata Motors से पूरी तरह लॉयल होना चाहिए, और अगर वो Genuine Products में डील करता है तो आने वाले फ्यूचर में वो हंड्रेड परसेंट इस चीज़ से मेंटली सिक्योर रहे कि मेरे काम में कभी कमी आएगी, वो काम हमेशा बढ़ेगा ही बढ़ेगा, because that is एक इतना बड़ा एसोसिएशन का आप जुड़े हो तो it's very very बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है आपको जुड़ने। और मैं पर्सनली सबको कहूँगा कि एक Tata Motors एक ऐसी कंपनी है that is मतलब वर्ल्ड में कोई सबसे लॉयल कंपनीज में से, कोई जेन्युइन कंपनीज में से एक है, तो वो that is Tata Motors. Actually पहले तो I really thankful, I am really thankful to Tata Motors कि we have been getting round about best sale award in Delhi from round about four five years and into growth segment also and variety wise भी। और uh, सबसे बड़ी बात क्या है कि Tata के साथ जुड़ने से एक हमारी रेपुटेशन को भी प्लस पॉइंट हुआ है। और uh, सबसे बड़ा बात है कि आज Tata की वजह से we started from a very small segment, और uh, शायद आज दिल्ली के जो टॉप सबसे बड़े रिटेल आउटलेट्स होंगे दिल्ली में, तो उनमें आज हमारा नाम भी है। और I am really thankful to you for Tata Motors for this all this. Thank you so so much for Tata Motors.
तो देखा दोस्तों किस तरह से आपको सिर्फ Tata Genuine Parts यूज़ करना चाहिए, TGP यूज़ करना चाहिए और हमेशा चेक करना चाहिए कि आपके पास जो पार्ट आ रहा है वो TGP ही है या फिर कोई डुप्लीकेट पैकिंग में या कोई डुप्लीकेट पार्ट तो नहीं है। ना सिर्फ फिटिंग में फ़ायदा मिलता है बल्कि जैसा इन लोगों ने बताया आपकी लेबर बहुत ज़्यादा बच जाती है, क्योंकि नॉन जेन्युइन पार्ट या फिर आपको लोकल वेंडर पार्ट में बार बार रिपेयर्स आते हैं और उस पार्ट की कोई खास वारंटी गारंटी नहीं होती और उस पर भरोसा करना, ट्रस्ट करना मुश्किल है। तो आप हंड्रेड परसेंट भरोसा कर सकते हैं TGP पे और वो आपके लिए बेस्ट रहेगा, आपकी गाड़ी के लिए बेस्ट रहेगा। और सबसे कमाल की बात Tata का ट्रस्ट और आपको एक long term peace of mind भी आता है। तो ये कुछ था आज के हमारे इस स्पेशल वीडियो में। आप बताइए आपको ऐसे और वीडियोस देखने हैं तो आप डेफिनेटली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि हम आपके लिए और ऐसे वीडियोस लेके आएंगे। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करके ज़रूर जाइएगा। हम मिलेंगे आपको अगली बार Wheels and Vlogs के किसी नए एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।